तोड़े आइम टेलिंग आपाओ सब्जेक्ट मैंट्स एडिशन्स ओके पार्ट थ्री एडिशन्स मेंज तो एड जोईन नमबर ओके दो नमबरों को जोड़ना एडिशन कहलाता है इसका जो साइन होता है वो क्या होता है प्लस ओके हमने इसके पहले की वीडियो में एडिशन्स किसे कहते हैं एडिशन्स को कैसे एड करते हैं फिर नेक्स पार्ट टू में हमने आपनों को इसको एडिशन्स को एड करना हमने सिखाया आज हम digit करना सिखेंगे, numbers को add करना सिखेंगे, ओके, आज हम pictures add नहीं करवाएंगे, आज हम आपको numbers को किस तरह से add किया जाता है, वो सिखाएंगे, ओके, तो यह हमारा part 3 है, ओके, so let's just start, one number, सबसे पहले यहां हम 2 plus 3, ओके, इस तरह से हमने यहां पर box बनाया, अब हमेंसे क्या करना है, add करना है, ठीक है, तो हम add करने के लिए हम क्या करेंगे, इनके number को हम जोड़ेंगे, तो इसको हम आपको line खिच के समझाते हैं, जैसे यहां पर 2 लिखा हुआ है, तो हम सबसे पहले यहां पर one and two, two draw line करेंगे, फिर यह वाला symbol add करेंगे, प्लस, फिर नीचे digit क्या दिया हुआ, three, तो इसे हम one, two and three, ओके, इस तरह से हमने इसको add किया, सबसे पहले हमने two draw line किया, क्योंकि यहां पर जो संख्या है, वो two है, और फिर यह वाला प्लस हमने यहां पर symbol लगाया, इसके बाद यहां पर three दिया हुआ है, वह यहां इसी तरह से हमने three यहां पर line draw किया, अब हमें क्या करना है, इन दोनों संख्याओं को, दोनों digit को हमको plus करना है, तो अब हम plus करें, one, two, three, four, five, ओकी, two plus three is equal to five, यहां क्या आया हमारा, five, इसी को हम कैसे लिख सकते हैं, और two plus five, five, sorry, two plus three is equal to five, ओकी, इसको ऐसे भी कर सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है, next numbers, practice करेंगे, four plus two, यहां पर हम ऐसे box बनाएंगे, इस box के हंदर हम number लगेंगे, ओके, अब यहां पर देखते हैं, यहां पर दिया है, four plus two, फिर्ष हम इसी तरह से यहां पर draw करेंगे line, one, two, three, four, plus, यहां पर क्या है, two, one and two, okay friends, तो यहां पर हम आप इसे क्या करेंगे, four plus two add करेंगे, one, two, three, four, five, six, okay, तो यहां पर four plus two कितने हैं हुए, six, तो यहां हम क्या लिखेंगे, six, okay, four plus two is equal to six, okay, इसी को हम कैसे लिखेंगे, four plus two is equal to six, okay, next example, third number, five plus four, फिर यहां पर हमने box बनाया, अब यहां पर फिर से हम add करेंगे, five plus four, तो इसे कैसे add करें, one, two, three, four, five, यहां पर नमबर क्या है, five है, इसके हमने यहां पर कितनी लाइन ट्रो किया, five लाइन ट्रो किया, अब यहां पर हम किसका सिम्बोल लगाएंगे, plus का, ओके, इसके बाद, नीचे की डिजिट दिया है, four, तो यहां पर हम one, two, three and four, four, ओके, यहां पर हमने कितनी लाइन ट्रो किजिए, four, अब हमें इसको क्या करना है, plus करना है, तो अब इसे भी हम फिर से plus करें, five, one, two, three, four, five, ओके, यहां पर कितनी लाइन ट्रो है, five, plus six, seven, eight, nine, ओके, तो five plus four is equal to nine, ओके, क्या हुआ यहां पर, five plus four is equal to nine, अब इसको हम और कैसे लेखेंगे, five plus four is equal to nine, ओके, तो, today is homework, one number question, four plus four is equal to, अब यहां आपको लिखने हैं, ठीक है, next question, four, four plus three is equal to, इस बॉक्स के अंदर आपको numbers लिखके लाने, ओके, तो यह आपको homework है, आप इससे practice करें इसी तरह से, और इस homework को भी complete करना है, ओके, पबैस्च चिल्टरन्स, और इसस स्चिऑ है उन्दरी खुगव में ईन्यूलर करें तरह, कैसलो और उम प में ऊग्दुव सक जो जड़तों हैं, तरह, व्ज